मैं आज मिलवाता हूँ अपनी एक छोटी सी फैमिली से, जो कि काफ़ी ज़्यादा अपने आप में यूनिक है और वो आपस में ही खुश रहते हैं और काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट देते हैं आपस में एक दूसरे को। इंसान के जैसे नहीं, जो कि जब मतलब हो तो पूछा जाता है, उसके बाद नहीं पूछते हैं। कुछ इस तरीके से इनकी दोस्ती नहीं है। इनकी दोस्ती एक अनोखी दोस्ती है। ये हमेशा साथ में रहते हैं, साथ में ही घूमते हैं और साथ में ही खाते पीते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, ये लोग सन बास्किंग एक साथ करते हैं, जो कि सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ है इन सारे जानवरों के लिए। जानवरों के ऊपर जितने भी बैक्टीरिया होते हैं वो ख़त्म होते हैं सन बास्किंग से, तो ये लोग सन बास्किंग साथ में करते हैं। तो आप लोगों को मैं मिलवाता हूँ अपने जानवरों से। यह है नायला, जो कि बेसिकली एक जर्मन शेफर्ड डॉग है और ये मेरे पास काफ़ी दिनों से है। ये भी एक एडॉप्टेड डॉग है और ये बहुत अच्छी तरीके से ये ट्रेंड है, उसी वजह से ये मेरे इग्वाना के साथ सन बास्किंग कर रही है। नायला? हम्म, नायला बेसिकली बहुत ज़्यादा ही सबको प्यार करती है। कभी-कभी मैक्सू भाई साहब, जो कि मेरा ग्रीन इग्वाना है, ये ये इसके ऊपर चढ़ भी जाता है, तब भी ये कुछ नहीं कहती है। और इधर हमारे बत्तख भाई साहब, जो कि साथ में ये भी है, पक पक हाथ में देख ले, कुछ नहीं है, भाग गया। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा ही समझदार है। पक पक आजा इधर, इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ। देखो एक बार बुलाने पे भी आ जाता है ये। काफ़ी ज़्यादा समझदार होते हैं बत्तख और ये काफ़ी ज़्यादा इनकी हरकतें इतने फ़नी होते हैं जो देख के आपको बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है। तो उस वजह से मैं इसे रख रखा हूँ। इसकी जो आदतें हैं वो काफ़ी ज़्यादा ही प्यारी, इनकी फ़नी आदतें के कारण मैंने इसे पाल रखा है। और पक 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 पक, इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ। बेसिकली ये भी मेरे पास जब आया था तो ये भी एक रेस्क्यू किया हुआ है, देखना इसे छेड़ के भाग गया। ये बहुत ज़्यादा ही शैतान है। तो ये बेसिकली रेस्क्यू है किया हुआ है, ये भी बत्तख और ये भी और ये भी, सारे मेरे पास जितने भी जानवर हैं सारे रेस्क्यूड जानवर हैं। कुछ जानवरों को अपने पास मैंने रोक लिया है और कुछ जानवरों को हम हटा देते हैं, जो पालने वाले लोग होते हैं उनको दे देते हैं। इग्वाना मेरा प्रॉपर मेच्योर हो चुका है, आप देख सकते हो। इसकी बियर्ड के नीचे देखो एक गोल सा गोला सा आ गया है बिल्कुल यहाँ पे, जो जिसे मेच्योरिटी का निशानी होता है वो है। और ये अभी इसकी फुल ग्रोथ हो चुकी है। अब इसके अंदर जो भी आएगा वो फैट आएगा और ये पूरा बल्कि सा दिखेगा, बहुत ही ज़्यादा बल्कि दिखेगा ये, जैसा कि आप देख पा रहे हो। एम एक्सू इसे प्यार करवाना बहुत ही ज़्यादा पसंद है। इस तरीके से आप अगर सर पे हाथ डालते हो तो ये बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। इसका भी शेडिंग हो रहा है। अगर आपको इग्वाना का प्रॉपर शेडिंग हो रहा है तो मतलब वो प्रॉपर तरीके से हेल्दी है। टाइम पे अगर शेडिंग हो रहा है जल्दी जल्दी तो ग्रोथ भी होता है जब छोटे इग्वाना को होते हैं तो। ये कह रहा और प्यार करो, आंख बंद कर रखा है। तो यही एक छोटी सी हमारी फैमिली है, जैसे कि आप देख रहे हो। नायला, ये साथ में ही बास्किंग कर रहे हैं, बिल्कुल। किसी को कोई कुछ नहीं नुकसान पहुंचाता, लेकिन एक ऐसा डॉग है जिसे अभी अभी मैंने इन सबसे इंट्रोड्यूस नहीं करवाया, सिर्फ नाइला मिली है। उस डॉग से थोड़ा सा इन लोगों को मैं अलग रख रखा हूँ, क्योंकि अभी उसे सोशलाइज की ज़्यादा ज़रूरत है। वो कोई और नहीं, वो रॉटवाइलर डॉग है, मैं मिलवाता हूँ उसे, उसका नाम सिम्बा है। ये रहा वो रॉटवाइलर डॉग, ये रहा। अभी इसे मैं सबसे सोशलाइज करवा रहा हूँ, धीरे धीरे टाइम लग रहा है इसमें। इसके अंदर एग्रेशन बहुत ही ज़्यादा था। अभी एक कुत्ते से इसने फाइट कर लिया और इसके सर पे देखना, ओए सर दिखा, तो इसके सर पे एक जख्म भी बना हुआ है, देख सकते हो। और इसका फेस पे देख सकते हो पूरा दांत लगे का निशान आ रहा है। सिम्बा इधर आओ, देखो पूरा आ रहा है। तो इसके अंदर पूरा बचपना है, इसके अंदर से बचपना अभी ख़त्म नहीं हुआ है, तो उस वजह से इसके अंदर सिम्बा सिट, चलो सिट सिट। तो अभी ये ट्रेनिंग पीरियड में है, तो अभी मैं इसे धीरे धीरे करके हर चीज़ सिखाऊंगा जितनी सीखनी चाहिए। डाउन सिम्बा, ओए, मैंने इसे डाउन भी सिखाया है। सिम्बा डाउन डाउन डाउन। तो ये अभी ट्रेनिंग पीरियड में सिट और डाउन सीख लिया इसने। ये बिल्कुल मेढक के जैसे सोता है, इसके सोने का यही स्टाइल है। ये अभी दस महीने का हो चुका है, अभी प्रॉपर ये मैच्योर नहीं हुआ है, उस वजह से इसकी जो बिहेवियर है वो बेबी वाले अभी भी हैं। तो इसकी जीन अभी भी बच्चों वाली है, तो उस वजह से इसके अंदर बचपना पूरा है अभी भी है। ये अभी बिल्कुल बच्चा ही है, उस वजह से ये बिल्कुल काबू में नहीं रहता। इसके हर एक हरकत ऐसे हैं जैसे छोटे बच्चे के होते हैं उस तरीके का। तो धीरे धीरे जब इसके अंदर मेच्योरिटी आएगा तो ये ठीक हो जाएगा, थोड़ा सा टाइम लगेगा। कैसे देख रहा है, ऐसे लग रहा है जैसे बिल्कुल शरीफ हो, लेकिन इतनी शरीफी इसके अंदर है नहीं जितना ये दिखा रहा है। है सिम्बा, शरीफत नहीं है ना? चलिए मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, ऐसे ही किसी वीडियोस में। Okay bye bye.